मैंने आज ये गाड़ी में जलेवी चकी, अपनी लाइफ में सबसे अच्छी जलेवी खाई है। रहुल गांदी की रहली में जो जलेवी बातूराम की पहुंची थी, उस पे नाम भले ही बातूराम रहा हो थी गोहाना की, मगर वो ओरिजनल दुकान की नहीं थी। चले भीबाई हैं जले भीबाए हुए। बढ़ी नढ़ोtrl, सροमा शुआ राजम खाई है, एक ही राजी का इस रिजल्टा चुप्ता सुप्रीया जी चल्टा करनी होग के है। हर्याना पर्षुपुरियांजी, इस अदमी पार्टी को, मुझे वो पता है, आकड़े, नहीं हमारे दश्कों को नहीं पता होगा आप तो सब जानती हैं लिए लिए लोगों ने आपको ऐसा करारा जवाब दिया है, उससे महाराश्क लेगा, जो आपने उदर्ता आपके नवश्कार दोस्तो, स्वागत है आप सभी का, आप देख रहे हैं खबरी शो, दोस्तो हर्याना चुनाओ जब चल रहा था, तो कॉंग्रेस पार्टी की फिर वक्ता सुप्रे सिर्नेत ने एक डिबेट में कहा था कि अगर हर्याना में बीजैपी की 20 से ज़्यादा सीटे आ तो इनका कहना था कि सब हरयाना चुनाओ की बात क्यूं कर रहे हैं, जम्मू कश्मीर की बात करो ना जहाँ पे बीजैपी का सूप्रा साप हुआ है, लेकिन दोस्तो इन मैडम को ये नहीं पता कि जम्मू एंड कस्मीर में 90 सीट में से कॉंग्रेस को मातर 6 सीट मिली है, वो अक्शन! बिना शर्थ समर्थन दे रहे हैं, उसके बाद आपने कर लिया, इस प्रकार की बहुत सारी बाते हैं, और बहुत सामाने सी अगर बात कहें, तो छेतरी दलों का भी अपना-पना कहना है, मध्यप्रदेश के चुनाओ के दौरान, लोगों को ध्यान नहीं है क्या, कि इसके लिए चालू पार्टी यूज़ किया था, याद करिए कमलना जी किया वो वीडियो फुटेज जिसमें वो करें थे अखलेश वखलेश छोड़ दीजे, देखिए कॉंग्रेस ने एक काम बड़ा सटीक किया है, चल्दी पूरा कीज़े, हरियाना में छेतरी दल खतम हो सबसे पहले तो मैं कुछ चीजे दर्शकों के सामने और बीजेपी के सामने साफ कर देखिए, इन्डिया गटबंधन की ये ताकत है और ये मजबूती है कि नरेंद्र मोदिया 400 पार का नारा देने के बाद 240 पर गटबंधन की सरकार चला रहे हैं, इंडिया गटबंधन की ये ताकत है कि जिस सम्विधान को बदलने की बात करते थे उस पर शीष नवाना पड़ा, उस और सिर जुकाना पड़ा, उसको सिर माथे लगाना पड़ा, इंडिया गटबंधन की ये ताकत है कि चाहे वो वक्फ बोर्ड बिल हो, चाहे वो यूट्यूब ब्रोड कास्टर्स बिल हो, चाहे वो इंडेक्सेशन हो, चाहे वो लाटूरल एंट्री हो, हर चीज पर हमने उ तो चाहर चीजे कह देती हूं, मैं बिल्कुल हम अनलाइक बीजेपी, यहां पर एक शब्द प्रयोग किया गया हम हाथी निगल गए, अरे आप तो वह साफ हैं जो आप अगल बगल वालों को ही डस लेते हैं पहले, पूछिए शिवसेना से, पूछिए NCP से, पूछिए श आप करते हैं, आपके साफ जो आया वो निस्तो नाबूत होकर ही जाएगा, यह तो मैंने थोड़े बहुत एक्जाम्पल बता दिया, जो आपके साथ सालों से हैं, उनके साथ आपने क्या किया, यह सब जानते हैं, उधभजी का आपने तिरसकार किया, इसका मतला महराश्र अभी लेने वाला है, मैं एक चीज़ यहाँ पर बहुत बहुत जिम्मेदारी से कहना चाहती हूँ, यहाँ पर बोला गया कि हमारे लोग हमलावर हो जाते हैं, मुझे ऐसा लगता है इतना लोकतंतर ठीक है, अच्छी बात है, हम लोकतंतर की जब प्रकर पैरवी करते हैं, इतना लोकतंतर हम इंडिया गड़ बंदन में भी रखकर चलते हैं, हम चार लोगों की बात सुन सकते हैं, क्योंकि हम इंडिया गड़ बंदन को मश्بूत बांते हैं, बड़ा द्ल करके चलते हैं, 2019 में मोदी जी ने अटशा रैली करी हरयाना में, इस बार कराई गई गई चार क्योंकि देख लिया गया कि उत्तर प्रदेश में जो रैली हुई वेस्बेंगौल में हुई महराश में हुई पंजाब में हर जगे जहां मोदी जी रैली करने जाते थे बड़ी बड़ी हार हुई चद्धा समझाओ इससे समझाओ ये बात बहुत ज़रूरी है क्योंकि ऐसा मालूम पढ़ रहा है कल से कि एक ही राजी में चुना हुआ और एक ही राजी से रिजल्ट आया असलियत ये है कि जम्मो कश्मीर का रिजल्ट बहुत एहम है दस साल बीजेपी ने वहाँ पर एक मिसडवेंचर एक प्रयोग किया बीजेपी के पास जम्मो कश्मीर में कहने के लिए कुछ नहीं है ये असलियत है उसके बारे में कोई चर्चा नहीं करेंगे ये मूड अफ दड़ नेशन बता रहे हर्याना से मूड अफ दड़ नेशन बताए न जम्मो कश्मीर से भी जहाँ पर आपकी सिरे से हार हुई है जाता तो आपके लिए देखिए ना साचार सीटे हैं एक काउंटर क्वेश्चन है जो कि प्र्यांका जी ने भी कहा है यह अच्छा है उन्होंने बताया कि जम्मु कश्मीर में अपने गटवंदन के आपके लिए फायदे का सौधा हुआ आसंद की सीट कॉंग्रेस की हार कांतर 2306 वोट और आम आदमी पार्टी को वोट मिले 4290 वो ग्राफिक्स यह देखिए वहाँ पर 4697 मिला हम आदमी पार्टी को मुझे वो पता है आकड़े नहीं हमारे दर्शकों को नहीं पता होगा आप तो सब जानती है लेकि यह नंबर जिसे बताने जरूरी है कि क्या अगर गटबंदन हो जाता आपकी पार्टी का अति आत्म विश्वास जो अभी आपके स साथी कह रहे है वो आपको भारी नहीं पड़ा नहीं सबसे पहले तो अंजना जी मैं नरेंदर मोधी तो हूं नहीं जो मैं सब जानूंगी रडार से लेकर नाली से गैस बनाने तकी बाते मैं मोधी जी थोड़ी हूं मैं अपनी पार्टी के प्रफॉर्मेंस के बारे में करूर करूंगी मैं यहां पर वही चर्चा करने आई हूं लेकिन मुझे लगा रिमाइंडर भी देना चाहिए कि इतनी बुरी शिकस्त के बाद जम्मू कश्मीर से नकार दिये गए वहां के लोगों ने आपको ऐसा करारा जवाब दिया है उनको मत से हटा देने का हर्याणा पर मैं एक चीज बताना चाहती हूं हर्याणा में छेत्री दलो का करीब 17-18% वोट शेर था उसमें जेजेपी वगेरा छेत्री दल शामिल से जिनको बीजेपी उकसाती है आज बीजेपी और हमारा एक तरे का वोट शेर है चुनाओ के नतीजों के बाद हाइंसाइट 2020 होती आखलन करना बहुत आसान है मैं आपके सामने साथ कंस्टिट्वेंसी का नाम रख देती हूं करनाल डवाली रिवाडी पानीपत सिती होडल कालका नर्नौल यह साथ ऐसी सीट्स हैं जिस पर EVM में कुछ गड़बड़ी पाई गई हमारे कैंडिगेट्स उसको लेके रिटर्निंग ऑफिसर के पास गया रिटर्निंग ऑफिसर और इलेक्शन कमिशन ने उस पर जब कोई फैसला नहीं लिया तो आज हम इलेक्शन कमिशन से हमारा जो डेलिगेशन है वो मिलने गया है ट्याना की हार से कॉंग्रेस पार्टी क्या कोई सबक ले रही है आती आत्म विश्वास शब्द आपके कम से कम 3-4 गड़बड़न के साथियों ने कहा है हर चुनाओ हर परिणाम हर नतीजे से हम कोई न कोई सबक जरूर सीखते हैं कॉंग्रेस पार्टी इससे भी सबक सीख रही है मैंने आपसे पहले ही कहा कि रणनीती बन रही है राहुल जी और खरगे जी मिले हैं आगे हम अपने गड़बंदन के साथियों से बात करेंगे हम तो एक दूसरे के साथ बड़े प्यार से बात करते हैं हमारे अंदर लोक्तनत्र है हम थोड़े महराश्ट में दूसरे को कह रहे कि इनको देखकरि उल्टी आई ताना जी सावलत ने क्या कहाता जीद डादा को इनको देखकर मुझे उल्टी आती है दम गुठता है एक आ बदला आपसे महराष्ट लेगा जो आपने उद्व साथ किया उसका बदला लेगा और बदला पूर का भी बहुत बड़ा बदला लेगा नाच नजाने आंगन टेहा कुछ ऐसा ही हाल हर्याणा में बीजेपी का है अपनी आगामी हर से सक्पका कर बीजेपी इतना घबरा गई पहेंडर गई पहेंडर गई उसका नतीजा सबके सामने है बीस के उपर अगर बढ़ जाए तो बेका नाम बदल दीजेगा प्यों गया बुनी नी बात ही कि अगर बुदी आऊ अगर आपने वीडियो अंत तक देखे है तो मीड करता हम आपको वीडियो पसंद आये होगी वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट्स करके जरूर बताएं वीडियो को अंतर तक देखने के लिए आप सभी का भुद्बू धन्यवाद ऐसी मेज़दार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न बूले चलिए दोस्तों मिलते हैं मुझे लगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंग बंदे मात्रम्भ झाल सब्सक्राइब सेमा बंदे मात्र करेक्षाажу आप म हमें तब लिए जोगली वीडिवीशा बंदे मात्राइब से इलिए करत।